फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी से बहुत ही टेस्टी स्नैक्स। जब भी भूख लगे हल्का फुल्का तो आप सुबह में नाश्ता में भी खा सकते हैं, शाम को खा सकते हैं। इस तरह से एक बार ज़रूर बनाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगा है। देखने में बिल्कुल पेड़ा जैसा लग रहा है, लेकिन इतना सॉफ्ट है, इतना सॉफ्ट है कि आप इसे बार बार खाना पसंद करेंगे और बनाना भी पसंद करेंगे। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं, सिर्फ फीलिंग करते समय जो ही मेहनत है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही अच्छा है। इस तरह से चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग आलू उबाल लिए हैं। एक बड़ा कप से हम लोग सूजी, राई है, जीरा है, गोलकी है, कढ़ाई गर्म कर देते हैं। डेढ़ चम्मच हम यहाँ पे तेल लिए हैं। इसमें जीरा का फ़ोरन दे देते हैं। आधा चम्मच जीरा ले लीजिएगा। जीरा जैसी चटक जाए हरा मिर्चा दीजिएगा, स्पाइसी अच्छा लगेगा। इसे पाँच हरा मिर्चा डाले हैं कट करके। और एक बड़ा प्याज डाले हैं, खूब ज़्यादा बड़ा नहीं है, मीडियम है, वो डाल दीजिए। हल्का सा भूनिए इसे, हल्का सा हल्दी दीजिए कलर आने के लिए। और जीरा पाउडर दे रहे हैं यहाँ पे आधा चम्मच। जीरा गोल की दोनों का पाउडर मिक्स है इसमें। और नमक स्वाद अनुसार डालिए। मसाला अच्छा से दीजिएगा तो स्वाद बहुत अच्छा लगेगा, इस तरह से बनाइएगा तो। इसमें दो बड़ा आलू जो लिए हैं उबाल करके उसको मिक्स करेंगे। इसमें हमको बहुत अच्छा चोखा बनाना है। मैसर से की सहायता से हम लोग मिक्स कर देंगे इसे, अच्छा से मैश हो जाएगा। अच्छा से इसे मसाला को अच्छा तरह से फिर भूनेंगे इसे कम से कम आठ मिनट तक, क्योंकि थोड़ा सा आलू है इसलिए तुरंत भून जा जाएगा। लेकिन आठ मिनट तक इसे अच्छा से भूंजिए ताकि इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आ जाए। उसी कढ़ाई में गर्म करेंगे, हल्का सा फिर तेल डालेंगे आधा चम्मच, जिससे ज़्यादा नहीं। एक बड़ा कप से सूजी लेते हैं, हल्का सा इसे मिला लेंगे सिर्फ तेल को, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ तेल को ही मिलाना है। धीमा आंच में एकदम मिलाइए एक मिनट, जैसे मिल जाएगा। फिर उसी से कप से नाप के हम लोग दो कप पानी इसमें डालेंगे और धीमा धीमा ही आंच में इसे बनाना है, बिल्कुल आँच को तेज़ बिल्कुल मत करें। अच्छा से इसे सूजी को उतना देर मिलाइए जब तक सारा पानी टान ना ले, कम से कम पाँच से सात मिनट लगेगा धीरे धीरे। इसमें जीरा को जीरा गोलकी का पाउडर डाल रहे हैं जो आपको दिखाए थे, खड़ा गोलकी का दरदरा आधा चम्मच है, कूट के डाल दिए हैं। चिली फ्लेक्स डाले हैं, कस्तूरी मेथी डाले हैं, चिली फ्लेक्स आधा चम्मच है, कस्तूरी मेथी भी एक चम्मच है, छोटी चम्मच से। बीस दाना कम से कम गोलकी लीजिएगा, इसमें तीखापन अच्छा रहेगा। नमक स्वाद अनुसार डालें, सूजी में बहुत जल्दी ही नमक नहीं पचता है, थोड़ा सा ही में नमक हो जाता है, इसलिए एकदम छोटी चम्मच से आधा चम्मच नमक ले। अच्छा से इसे मिला दें।
गोलकी दाना का फ्लेवर इसमें आना बहुत ही ज़रूरी है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसलिए गोलकी दाना अच्छा से दें, दरदरा कूट कर। अब अच्छा से मिलाने के बाद इसको ठंडा कर दीजिएगा, तब हाथों से हल्का सा जैसे ही सुसुम रहेगा तो इसे मिक्स करेंगे हम लोग। चलिए गैस से उतारते हैं, हल्का सा सुसुम है और हाथों से मिला के इसे मिक्स करेंगे अच्छा तरह से। खूब अच्छा से मिलाएँगे। जितना अच्छा से इसका गोला तैयार कीजिएगा उतना अच्छा से फीलिंग इसका भराएगा। ठंडा हो गया है, इस तरह से मिलाते जाइए। हल्का हल्का सुसुम रहेगा उसी तरह से मिला दीजिएगा तो बहुत अच्छा से मिक्स हो जाएगा, बिल्कुल आटा की तरह। इसे हमें सानना है, खूब अच्छा से डो तैयार करना है कि हाथों में चिपके नहीं। अब हल्का सा हाथ में हम लोग तेल लगा लेंगे और छोटा छोटा इसका गोला करेंगे। धीरे से तरह से आपको गोला बनाना है उस तरह से बनाइए। इस तरह से लंबा करके छोटा छोटा आकार में हम बनाएँगे, चाकू से कट कर देंगे ताकि एक तरह से कट हो जाए। और नहीं तो हाथ से भी आप कट कर सकते हैं अगर दिक्कत होगा तो। इस तरह से हम कट करके बता रहे हैं। तो हम छोटा छोटा गोला ही तैयार करिएगा। बिल्कुल पेड़ा जैसा छोटा सा गोला तैयार करना है। थोड़ा थोड़ा इसमें फीलिंग भरना आलू का, जो हम लोग चोखा तैयार की थी उसका फीलिंग थोड़ा थोड़ा भरते जाइएगा, हल्का हाथ से दबाते जाइएगा। अच्छा से आटा अगर बना हुआ रहेगा तो बहुत ही जल्दी भरा जाता है। छोटा छोटा है इसलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन खाने में आप इतना अच्छा लगेगा कि अपना मेहनत आप भूल जाएँगे। ऐसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। इस तरह बनाने के बाद हल्का सा इसे दाब दें। धीरे धीरे गोला की है, देखिए इस, इस तरह से दाब दीजिए, इससे खूबसूरत सा डिजाइन बनेगा तो देखने में बिल्कुल पेड़ा जैसा लगेगा। इस तरह से धीरे धीरे करके सभी को बना लेना है। एक कप से बहुत सारा आपका यह स्नैक्स तैयार हो जाएगा। पूरे परिवार के साथ आप खा सकते हैं, शाम को चाहे सुबह में। और सूजी में ताकत भी रहता है, आपको बिल्कुल नुकसान नहीं करेगा। इस तरह से थोड़ा थोड़ा हम लोग लेते जाएँगे और फिलिंग को भरते जाएँगे। सूजी का स्नैक्स बनाने का रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें, कमेंट में बताएँ। इस तरह से हल्का हल्का हाथ से दबाइएगा क्योंकि फिलिंग बाहर आ जाएगा। बिल्कुल हल्का हल्का दबाना है और जिस तरफ से हम लोग मोड़ेंगे उसी तरफ से हम लोग दबा देंगे इसे। ध्यान दीजिएगा कि जिस तरफ से आपको मोड़ना है उसी तरफ से आपको दबाना भी है। चाहे तो कोई भी आकार दे सकते हैं, आप गोला भी बना सकते हैं। पानी को अच्छा तरह से उबाल लीजिएगा। दो लोटा पानी या दो लीटर पानी लिए हैं, अच्छा से खौलाएँगे। इस तरह से सारे, अगर आपके पास जाली है तो बहुत अच्छा, अगर दूसरा जाली है तो आपको आठ मिनट समय लगेगा। इस तरह से टोकरी वाला जाली है तो ये पाँच मिनट में बन जाएगा। और पाँच मिनट में बनने के बाद, भाप से सीझने के बाद आप देखिएगा, थोड़ा बीच में एक बार देख लीजिएगा उघार के, थोड़ा बड़ा होने लगेगा तो समझिएगा आपका बिल्कुल रेडी हो चुका है। खिल के थोड़ा बड़ा हो जाता है भाप से।
और जब ठंडा हो जाए तभी इसे छुड़ाना है। गर्मा गर्म बिल्कुल ना छुड़ाएँ छन्नी से, इसे टूटने लगेगा। हवा में रख दीजिएगा, उसके बाद ठंडा हो जाएगा, उसके बाद ही इसे छुड़ाइएगा धीरे धीरे करके। और फिर इसे हम लोग छौंक लगाएँगे। इस तरह से सब सजा दिए हैं। देखिए पतीला में पानी गर्म हो चुका है। इस तरह से हम लोग डाल देंगे। ऐसे बड़ा थाली से ढक दीजिएगा ताकि इसका भाप बाहर नहीं निकले। कुछ देर बाद चेक करेंगे, देखिए इस तरह से बड़ा बड़ा फूल के हो चुका है और ठंडा भी हो चुका है। जब हम लोग ठंडा हो रहा है तो इस तरह से दिखा रहे हैं दबा करके। और ठंडा हो गया तभी इसे हम लोग को छौंक लगाना है। फिर से यहाँ पर हम लोग दो चम्मच तेल ले लेंगे। ज़्यादा बड़ा चम्मच नहीं है, छोटा चम्मच है। इसमें मिर्ची दीजिएगा, तीन मिर्ची कट करके। जीरा दे देंगे, छोटी चम्मच से आधा चम्मच। और भर के एक चम्मच राई देना है। ढक दीजिए, राई सब चटक के उड़ने लगेगा। इसमें कस, कड़ी पत्ता हम लोग दो डा, दो दिए हैं डंठल। मैंने बीस पत्ती है इसमें, हल्दी कलर आने के लिए दे दीजिए। अच्छा से सभी को मिला दीजिए। छौंक ज़रूर लगाइएगा, इसमें तड़का लगेगा तभी बहुत ही अच्छा टेस्टी और स्वाद इसमें आएगा। इस तरह से करके हम लोग को तीन मिनट, चार मिनट तक इसे भुनना है। ऊपर से जीरी, जीरा गोलकी का पाउडर, छोटी चम्मच से आधा चम्मच, मिर्ची पाउडर आधा चम्मच दे देना है। ये तीखा मिर्ची नहीं है, कश्मीरी लाल मिर्च है, इसे कलर आएगा। मिर्ची तो हम लोग पहले ही दे चुके हैं, तीता हो चुका है। इस तरह से अच्छा से भून लीजिए, नमक स्वाद अनुसार दीजिएगा। हल्का सा काला नमक यहाँ पे दे रहे हैं, छोटी चम्मच से आधा चम्मच। उलट पुलट के अच्छा से भूनने के बाद देखिएगा बहुत ही खूबसूरत कलर आ जाएगा। देखिए बन के रेडी हो चुका है। चलिए अब हम लोग सर्व करके दिखाते हैं। इस तरह से हम लोग स्नैक्स बनाए हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। आप इसे एक बार खाइएगा तो बार बार बनाना पसंद करेंगे। इस तरह से कुछ ना कुछ बनाते रहिए, परिवार के साथ खाएं, एंजॉय करें। चटनी के साथ खाएं। हम लोग यहाँ पर राय का चटनी बनाए हैं, दही का।